Hi humans and welcome back to Human at Ease. I am Purva and आज की वीडियो में मैं लाई हूं आपके लिए our final plan for class 12th political science board exam. So हमारा टारगेट है 80 ऑन 80, 80 आउट ऑफ 80 हम सभी को स्कोर करना है, जो कि बहुत ही इजीली अचीव हो सकता है इस प्लान के साथ। So now we have a limited number of days, right? 5 to 7 days are left. इसमें हमें कैसे अपनी स्ट्रैटेजी को बदलना है, क्या पहले करना है, कैसे सब कुछ टैकल करना है। वो होता है ना एग्जाम से पहले आप और आपकी फ्रेंड कॉल पे पहले डिसाइड करते हैं, यार चल पहले ये ये वाला चैप्टर कर लेंगे, उसके बाद ये वाला करेंगे, लास्ट डे पे ये सब करेंगे। तो वही हम करने वाले हैं। मैं आपकी वो सहेली हूँ और हम पूरा सा अपना फटाफट से फाइनल प्लान डिस्कस करें कि कैसे अभी हमें इन आने वाले दिनों में पढ़ना है फॉर Political Science. ऑल्सो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनका बीच में इकोनॉमिक्स का एग्जाम है, तो आपको मैनेज तो देखो करना पड़ेगा। इकोनॉमिक्स के एग्जाम से पहले मेरे पास एक दिन का गैप था, still I manage to score 99 out of 100। तो आपको प्रायोरिटाइज करना पड़ेगा, थोड़ा सा बैलेंस करके चलना पड़ेगा, लेकिन नो कंप्लेंट्स। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी क्लास 12 की Political Science की फाइनल स्ट्रैटेजी के साथ। Our target 80 out of 80 is now on a way. चलिए तो स्टेप बाय स्टेप चलेंगे, मैं आपको बताऊंगी पहले आपको क्या करना है, फिर कैसे चलना है। सो इन 5 से 7 दिनों में जब भी आप अपनी तैयारी शुरू करें, इसी पैटर्न में अगर आप चलेंगे आपका बहुत फायदा होगा, राइट। तो सबसे पहली चीज तो ऑब्वियसली हमें चैप्टर्स कवर करने हैं। चैप्टर्स में कैसे, कौन से चैप्टर्स पहले कवर करने हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स। अब ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स कौन से हैं ये हमें कैसे पता चलेगा? जिनकी सबसे ज्यादा वेटेज है, जो सबसे ज्यादा मार्क्स के आ रहे हैं, राइट, जो हमें सबसे ज्यादा नंबर दिलाएंगे भैया, राइट। तो सबसे पहले हम इन्हें कंप्लीट करेंगे। अब ये कौन से है, इस पे मैंने स्पेसिफिकली वीडियो बनाई हुई है, यहाँ पे मैं वीडियो लगा दूंगी, बहुत इंपॉर्टेंट है, जाके देख लो। अभी आगे भी बताऊंगी कौन से चैप्टर्स हैं most important ones, right. Second priority है लेंदी या फिर हार्ड चैप्टर्स, जो बाद में जब एक दो दिन का गैप रह जाएगा और पेपर आने वाला होगा तब नहीं हो पाएंगे, क्योंकि तब हम पैनिक कर जाएंगे और तब हम सोचेंगे इन्हें छोड़ो, इनके बदले में 5 घंटा लगा के एक चैप्टर कर रहा हूँ, उससे अच्छा 5 घंटे में 5 चैप्टर्स कर लूँ। तो हमें ये दोनों चैप्टर्स सबसे पहले कंप्लीट करने हैं। तो अभी मैं आपको बता रही हूं आपका चैप्टर वाइज प्लान, कौन से चैप्टर्स आप शुरू में कर लेंगे कवर और कौन से बाद में। चलिए तो सबसे पहले बुक 1 की बात करें तो most important chapter is your chapter number 2, end of bipolarity. End of bipolarity chapter 8 marks का अकेले आ रहा है, तो सबसे पहले पक्का हो जाना चाहिए। अब ये कहां से करने हैं, कैसे करने हैं, वो मैं अभी आपको आगे बताऊंगी। मेरे चैनल पे पूरी PLAYLIST बनी हुई है क्लास 12th Political Science की, जहां पे मैंने आपको Handwritten Notes से पूरा चैप्टर कराया है, राइट। वो जाके देख लो, मिनिमम टाइम में मैक्सिमम आउटपुट निकलेगा। साथ ही साथ मैं let's crack CUET UG जो अनअकैडमी का चैनल है, वहां पे एनसीईआरटी ओपन करके लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन करा रही हूं, तो वो भी आप देख सकते हैं।
तो सबसे पहले chapter 2 end of bipolarity, इसके साथ चैप्टर 3 यूएस हेजेमनी के कुछ टॉपिक्स आ रहे हैं, वो कवर करने के लिए US hegemony before the concept of hegemony आप कवर कर लेना, जिसमें आपकी गल्फ वॉर, अफगानिस्तान क्राइसिस आ जाता है। उसके बाद हमारा चैप्टर है chapter number 4 new centres of power and chapter number 5 contemporary South Asia. अगर आपने अपने ये 3 चैप्टर्स पक्के कर लिए हैं शुरुआत में, फर्स्ट डे या फर्स्ट सेकंड या फर्स्ट 2 दिनों में, तो समझो आपकी बुक 1 ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गई है, राइट। तो बाद में एंड में हम क्या कवर करेंगे, chapter 6 United Nations, chapter 7 security और चैप्टर 8 एनवायरनमेंट एंड ग्लोबलाइजेशन। ये सारे एक दिन में भी हो सकते हैं, बहुत इजी है, सिर्फ आपको पढ़ना है, कॉन्सेप्ट बहुत सिंपल सा है एंड आप समझ जाएंगे। क्लियर है? एक्सप्लेनेशन वीडियोस देख लेना, ये मैं अपनी वीडियोस के तहत आपको ये पैटर्न बता रही हूँ, अब कहीं आप बाहर सोर्स से पढ़ रहे हैं तो मैं गारंटी नहीं ले सकती हूँ। क्लियर है? तो सबसे पहले ये आपका क्राइटेरिया रहेगा, ऐसे आप चलेंगे। लेकिन सबसे पहले यहां तक कवर करिए, फर्स्ट 2 डेज में ये कवर कर लीजिए, राइट। फिर बुक 2 पे चलिए। बुक 2 का सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है इंडियाज फॉरेन पॉलिसी, जो अकेले 8 मार्क्स का आ रहा है। Chapter number 4 India's external relations जिसे हम कहते हैं, बिल्कुल कवर कर लेना है, राइट। उसके बाद crisis of democratic order, emergency वाला चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। रीजनल एस्पिरेशंस, ये 3 चैप्टर्स लेंदी हैं और इंपॉर्टेंट है, जितना जल्दी आप निपटाएंगे उतने फायदे में रहेंगे। क्लियर है? So these 3 chapters are must do from your book 2। अब बात करें चैप्टर 1 की। चैप्टर 1 और चैप्टर 3 को आप साथ में क्लब करके पढ़ना, क्योंकि चैप्टर 1 है चैलेंजेस ऑफ नेशन बिल्डिंग और चैप्टर 3 में हम प्लानिंग और डेवलपमेंट की बात करें, कैसे 5 ईयर प्लान्स को इनिशिएट किया गया, दोनों इंटर रिलेटेड है। और moving on to another set of chapters जिधर मोस्टली गड़बड़ होती है, कंफ्यूजन होती है, तो इसीलिए इनको साथ में पढ़ेंगे। चैप्टर 2 बहुत सारे आप, अ, स्टूडेंट्स कहेंगे कि कट हो चुका है, लेकिन उसका थोड़ा सा पोर्शन आ रहा है, राइट। चैप्टर 2 और चैप्टर 5 मर्ज कर दिए गए हैं, तो उन्हें साथ में पढ़ना है। क्लियर है? एंड आपका चैप्टर नंबर 9, ये सारे ही, ये तीनों चैप्टर्स इलेक्शंस के बारे में हमें बताते हैं कि फर्स्ट 3 जनरल इलेक्शन में क्या था, फिर क्या हुआ, फिर क्या हुआ, राइट। सो ये तीनों चैप्टर्स अगर हम एक साथ पढ़ेंगे तो फायदे में रहेंगे। ये सारा कंटेंट हमें कहाँ से पढ़ना है, मेरे चैनल पे पूरी प्लेलिस्ट गिवन है, class 12th political science full chapter explanation along with handwritten notes. वैसे ही आपको एनसीईआरटी और नोटबुक खोल के बैठना है और साथ साथ अपने नोट्स बनाते जाना है। तो ये है हमारा स्टडी प्लान कि पहले हम कौन से चैप्टर्स करेंगे, बाद में कौन से चैप्टर्स करेंगे, most important chapters to last important to least important chapters. Clear है सभी को? चलिए आगे चलते हैं।
अब बात करते हैं चैप्टर कवर कैसे करें। बोलने में तो बहुत इजी है। सबसे पहले मस्ट डू है एनसीईआरटी रीडिंग। एनसीईआरटी हर एक स्टूडेंट पढ़ेगा क्योंकि एमसीक्यू भी आपसे पूछे जा रहे हैं तो वो एनसीईआरटी में से उठा के कहीं से भी पूछ सकते हैं, राइट। फिर हैंडमेड नोट्स, अब ये हमारा दोनों ही कहाँ से हो जाएगा, जो मेरी प्लेलिस्ट है, राइट। वैसे ही आप अपनी एनसीईआरटी खोल के बैठेंगे और नोट्स बनाते जाएंगे। जैसे ही मैं एक टॉपिक समझा रही हूँ उसके बाद एनसीईआरटी रीड करिए और वही नोट्स बनाइए। यही वो नोट्स हैं जिन्हें आप बाद में जाके एक्सपैंड कर देंगे अपने पेपर में, और ये आपके रेडीमेड हैंड नोट्स बन गए जो मैंने आपको पहले समझाया था। क्लियर है? फाइन, ओके। चलिए उसके बाद क्या करना है, जब आपके पूरा बुक वन आपने कर लिया है तो वन शॉट बुक रिवीजन जो मैंने यहाँ पे डाला हुआ है, पूरी बुक वन की वन शॉट रिवीजन दो घंटे के अंदर अंदर मैंने यहाँ पे वीडियो डाली हुई है, लिंक आपको मिल जाएगा, जाके देख लीजिएगा। बुक टू की भी बहुत जल्दी आने वाली है, एक से दो दिन में आ जाएगी आपके पास, तो वो भी one book, one shot revision आप देख सकते हैं after completing your syllabus. Clear है? चलिए तो ये हमारा पूरा जो चैप्टर वाइज हमें करना है वो हो गया है। अब बात करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की। After completing each and every chapter, जब रिवीजन की बारी आएगी लास्ट के दो दिनों में, तो हमें कुछ सेलेक्टेड टॉपिक्स को आंसर बना के लिखना है, उनके रेडीमेड आंसर्स फ्रेम करके रखने हैं, क्योंकि ये टॉपिक्स आने की चांसेस बहुत ज्यादा है, नाइन्टी परसेंट है based on previous year questions. अब ये कौन से टॉपिक्स हैं, यहाँ पे वीडियो है चैप्टर वाइज सारे टॉपिक्स आपको बताए गए हैं, फटाफट से जाके नोट कर लीजिए। आगे चलते हैं अपने फाइनल छुटमुट क्वेश्चंस पे। कार्टून क्वेश्चन, मैप क्वेश्चन और पैसेज बेस्ड क्वेश्चंस, ये तीन तरीके के क्वेश्चंस आपके पास आएंगे। कार्टून क्वेश्चन पे पूरी वीडियो यहाँ पे आपको मिल जाएगी, जाके देख लीजिए, सब कुछ इन डिटेल समझाया गया है। Map question based on sample question papers जो अभी तक के cbse ने प्रोवाइड करे हैं एंड पास्ट ईयर क्वेश्चंस दो हज़ार चौदह से लेके दो हज़ार बीस तक के सारे मैंने आपको मैप क्वेश्चन कराए हैं। PDF मेरे telegram channel human at ease पे आपको फ्री में मिल जाएगी। बात करते हैं पैसेज बेस्ड क्वेश्चंस की। यहाँ पे संभावना है कि एडेड टॉपिक्स में से क्वेश्चन आए, क्योंकि सैंपल क्वेश्चन पेपर में ब्रिक्स से पूछा गया है और ब्रिक्स आपका एक एडेड टॉपिक है, तो इन एडेड टॉपिक्स के लिए भी मैं वन शॉट वीडियो डाल दूंगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि जब भी ये इंपॉर्टेंट वीडियोस आए तो आप मिस ना करें और फटाफट से अपनी तैयारी कर लें। परफेक्ट, तो हमारी अभी तक का जो फाइनल प्लान है वो तो यही रहेगा। हमने सब कुछ डिस्कस कर लिया है। सबसे पहले क्या करना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स करने हैं जो मैंने आपको यहाँ पे प्रायोरिटी लिस्ट बता दी है, राइट। उसके बाद उनको कवर कैसे करना है, एनसीईआरटी रीड करनी है, हैंडमेड नोट्स मेरी वीडियो से, और फिर पूरी बुक का वन शॉट रिवीजन करना है। उसके बाद दो से तीन दिन पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के आंसर फ्रेम कर लेने हैं, रेडीमेड आंसर बना लेने हैं। वो टॉपिक्स मैंने आपको अलग से वीडियो में बताए हुए हैं, राइट। एंड फाइनली एक दिन पहले भी अगर आप ये वीडियो देख लेंगे मेरी कार्टून और मैप वाली, तो आपका ये वाला सेक्शन सॉल्व हो जाएगा। परफेक्ट एवरीवन, तो ये थी हमारी final strategy for class 12 political science. Target 80 out of 80। If you can think it, you can achieve it. Easily achievable है। बीच में कोई भी एग्जाम है, कोई भी प्रॉब्लम है, you can tackle it. Complain मत करो, बस लगे रहो और डटे रहो। So guys, that is it for our today's video. I hope you liked it, and if you did, please like, share and subscribe to the channel. You are at HumanAt-EASE. Happy learning. I will see you in the next video.